अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल taleem o terbeat ki dunya। मैं हूं मोहम्मद यासिर इकबाल। स्टूडेंट, चैप्टर नंबर 10 जो है वो Pressure and Moment से रिलेटेड है। अब Pressure क्या चीज़ है? Pressure देखें यहाँ पर, it is a result of force acting on a certain area. यानी Pressure जो है बेसिकली रेशो है फोर्स और एरिया के, यानी कि कितनी फोर्स लग रही है और कितने एरिया पे लग रही है, इन दोनों का जो आपस में रिलेशन है that is Pressure। कि फोर्स और जो एरिया है इसकी जो रेशो है वो Pressure कहलाती है। अब देखें हमारे पास, क्योंकि जो Pressure का जो तल्लक है वो दो चीज़ों के साथ है, फोर्स और एरिया के साथ है, तो जो Pressure है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है एरिया के। तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब ये है कि अगर हम एरिया को बढ़ा देंगे तो हमारा Pressure कम हो जाएगा, और अगर हम एरिया को कम कर देंगे तो Pressure बढ़ जाएगा। तो इसका मतलब ये होगा कि Pressure is large, Pressure यानी ज़्यादा होगा। कब ज़्यादा होगा? When the surface area is small, यानी जब सरफेस एरिया स्मॉल होगा तो Pressure लार्ज होगा। अगर इसको आप उलट कर देते हैं, यानी Pressure को आप स्मॉल कर देते हो तो आपका जो सरफेस एरिया हो जाएगा यानी लार्ज, यानी सरफेस एरिया अगर लार्ज होगा तो Pressure क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो उसके अलावा यानी कि Pressure का एरिया के साथ आपको रिलेशन बता दिया। अब Pressure का फोर्स के साथ क्या रिलेशन है, यानी ये डायरेक्ट रिलेशन है। डायरेक्ट रिलेशन से मुराद है कि अगर आप फोर्स ज़्यादा लगाएंगे तो Pressure क्या होगा, ज़्यादा होगा, और अगर फोर्स कम होगी तो क्या होगा, Pressure कम होगा। Pressure is larger when the force is larger, यानी फोर्स Pressure ज़्यादा होगा, लार्ज होगा। कब लार्ज होगा? जब फोर्स क्या होगी, ज़्यादा होगी। अच्छा, कैसे इसकी एक मैंने वैसे एक यहाँ पर एक एग्जांपल लिखी है, अक्सर क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं कि sharp knife versus blunt knife, यानी कि अगर एक तेज़ छुरी है और और एक मतलब ब्लंट है, इतनी तेज़ नहीं है, तो क्या क्या होगा कि जब शार्प नाइफ होगा तो उसमें यानी अगर आप एप्पल को कट करते हो तो आपको क्या करना पड़ता है कि एक कम फोर्स लगानी पड़ती है, क्योंकि जो शार्प नाइफ होता है उसके जो एज होते हैं वो बड़े शार्प होते हैं, वो इसलिए कम सरफेस को टच कर रहे होते हैं एप्पल की, इसलिए हमें कम फोर्स रिक्वायर्ड होती है। जबकि जो ब्लंट होता है उस तो ब्लंट नाइफ का ज़्यादा एरिया एप्पल की सरफेस को टच कर रहा होता है, इसलिए हमें ज़्यादा फोर्स लगानी पड़ती है। तो इसलिए यहाँ पर क्या है, एरिया ज़्यादा है तो हमें फोर्स ज़्यादा लगानी पड़ेगी Pressure क्रिएट करने के लिए, और यहाँ पे क्योंकि एरिया कम है तो इसलिए कम फोर्स में हमा, हमारा Pressure यानी ज़्यादा होगा। तो इसके साथ हमारे पास क्या है कि यहाँ पर एक कुछ दो चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन कर दूँ। अब वो यहाँ पे कहता है कि जो लेडीज़ होती हैं जब वो वुडन फ्लोर पर चलती हैं तो अगर हील वाला जूता पहना तो वो क्यों उनके हील के जो निशान होते हैं वो वुडन फ्लोर पर रह जाते हैं। तो उसकी रीज़न ये होती है कि हमारे पास जो ज़्यादा यानी टोटल जो Pressure है वो कम सरफेस एरिया पे पड़ रहा होता है। यानी देखो ये छोटी सी छोटा सा एरिया है जहाँ पर उस लेडीज़ का लेडी का यानी औरत का पूरा का पूरा वज़न इस पर लग रहा है, तो इसलिए फोर्स जो है एक कम एरिया में लग रही है, इसलिए Pressure ज़्यादा होता है। Because force acting on a very small area, यानी बहुत कम एरिया पर फोर्स लग रही है, इसलिए Pressure हाई है। इसी तरह यहाँ पर ये जो एक बंदा है, कहते हैं कि भाई जब जो अगर लेट जाता है नेल्स के ऊपर तो उसको क्यों नहीं हर्ट करते नेल। उसकी रीज़न ये होती है कि देखो बंदे की जो पूरी बॉडी है वो इन सारे उसका जो वेट है, उसका जो वज़न है वो सारे नेल्स के ऊपर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, इसलिए उसको हर्ट नहीं करते। तो इसका सरफेस एरिया जो नेल्स को टच कर रहा है वो ज़्यादा है। अगर इसी बंदे को अगर कील पर खड़ा किया जाए नंगे पाँव तो उसके को हर्ट करेंगे, क्यों कि उसका जो वेट है वो ज़्यादा है और कम सरफेस एरिया को टच कर रहे हैं, तो इसलिए वो उसको हर्ट करेंगे। तो इसके साथ नेक्स्ट यानी कि हमारे पास इसका जो यूनिट होता है वो आपको पता होना चाहिए कि अक्सर ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है, वो पास्कल होता है, पी ए। उसके साथ साथ एक और इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो क्या है, Pressure इन गैसेस है। इसमें ये ये पॉइंट है वो बहुत अच्छी तरह आप जहन में रख लें कि जो मालिक्यूल्स होते हैं वो अरेंज नहीं होते, वो यानी कि उनकी कोई पर्टिकुलर शेप नहीं होती, वो किसी भी आर्डर में आपको नज़र आएंगे, यानी एक बेतरतीब सी उनकी हरकत हो, हरकत कर रहे होते हैं, बेतरतीब सी उनकी अरेंजमेंट होती है। और आगे कहते हैं मालिक्यूल्स आर फार अपार्ट, दूर दूर मालिक्यूल होते हैं एक दूसरे से। Molecules are not arrange are strongly held together, मतलब इनका आपस में मालिक्यूल एक दूसरे के साथ मजबूती से नहीं जुड़े होते हैं, इसलिए आसानी से वो मूव कर रहे होते हैं एक दूसरे से दूर। The molecules move very fast in all direction, बड़ी तेज़ी से मूव कर रहे होते हैं। जब तेज़ी से मूव करते हैं आपस में टकराते हैं, ड्यू टू फ्रैक्शन क्या होता है कि इनका टेम्परेचर बढ़ता है, जब टेम्परेचर बढ़ता है तो Pressure भी बढ़ जाता है। इसके अलावा यहाँ पर वो एक सवाल पूछता है कि भाई ये इस तरह जो गैसेज होती हैं उनको क्यों आसानी से कंप्रेस किया जा सकता है। इसलिए कंप्रेस किया जा, जा सकता है कि इनके दरमियान क्या होती हैं, स्पेसेस, एम्प्टी स्पेसेस ज़्यादा होती हैं। एम्प्टी स्पेसेस ज़्यादा होने की वजह से इनको आसानी से कंप्रेस किया जा सकता है, जबकि लिक्विड को आप कंप्रेस नहीं कर सकते। अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास अगर हम बात करें, जैसे हमारे पास ये अगेन एक इंपॉर्टेंट Pressure और volume का जो जिक्र है, Pressure और volume, देखो Pressure और volume एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। ये इन्वर्स प्रोपोर्शन का ये मतलब है कि अगर आपके पास volume ज़्यादा है तो Pressure कम हो जाएगा, और अगर volume कम है तो Pressure ज़्यादा हो जाएगा। कैसे? यहाँ पर मैंने एक एग्जांपल के लिए मैंने यहाँ पर बनाए हैं ये दो तीन कंटेनर, आप इनको देखें। अब ये मेरे पास क्या है, फोर के जी का एक सिलेंडर है, ये फाइव के जी का एक सिलेंडर है और ये फोर के जी का एक सिलेंडर है। अब आप देख सकते हैं कि इसमें थ्री के जी गैस फिल कर दी गई है, इसमें भी थ्री के जी कर दी गई है, इसमें थ्री पॉइंट फाइव के जी फिल कर दी गई है। तो अब आप देखें कि इनमें किसका Pressure जो है ज़्यादा होगा और किसका कम होगा। अब ये देखें इसके अंदर गैस की क्वांटिटी सेम है, तो क्या इन दोनों के अंदर वो Pressure सेम होगा? तो इसका आंसर है नो। क्यों? क्योंकि गैस की जो क्वांटिटी है वो तो थ्री के जी है, तो बट इसका जो volume है वो ज़्यादा है, यानी फाइव के जी है। तो जब volume ज़्यादा होगा तो Pressure कम हो जाएगा। ये चीज़ तो इन्वर्स प्रोपोर्शन है ना। अब यहाँ पर मैंने बताया कि ये दोनों एक दूसरे के इन्वर्स प्रोपोर्शन है, volume बढ़ाओगे तो Pressure कम हो जाएगा। इसलिए इसके कंपेरेटिवली इस सिलेंडर का volume क्या होगा, कम होगा, क्योंकि क्वांटिटी तो सेम है गैस की, लेकिन volume ज़्यादा होने की वजह से इसका फाइव के जी यानी कि volume है, तो इसलिए इसका Pressure क्या होगा, ज़्यादा होगा, कम होगा इसकी निस्बत, इसका Pressure क्या होगा, ज़्यादा होगा। और अगर ए और सी का कंपैरिजन किया जाए तो इनमें दे, देखे जाए तो volume दोनों का आपस में क्या है, सेम है, लेकिन क्वांटिटी ऑफ जो गैस है वो ज़्यादा है। इसमें 3.5 है और इसमें 3 है, यानी इसमें साढ़े तीन किलो गैस है और इसमें 3 किलो है। तो डेफिनेटली इसके अंदर दोनों का volume सेम है, लेकिन गैस की क्वांटिटी डिफरेंट होने की वजह से इसका Pressure क्या होगा, ज़्यादा होगा, क्योंकि इसके अंदर गैस ज़्यादा है और volume सेम है। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप volume को हाफ करते हो तो Pressure क्या हो जाता है, डबल हो जाता है। जैसे यहाँ पर मैंने दो सिलेंडर बनाए हैं, अगर सिक्स के जी का एक सिलेंडर है और उसमें टू के जी मेरे पास क्या है, गैस है। अब अगर इस सिक्स के जी को का volume हाफ करके, यानी एक ऐसा सिलेंडर लिया जाए जो थ्री के जी हो, तो अब इसमें क्या किया गया कि volume को हाफ कर दिया गया। अगर volume को हाफ किया गया तो यहाँ पे टू के जी था और यहाँ पे भी टू, यानी क्वांटिटी तो सेम है, सिर्फ फ़र्क क्या किया गया कि volume को हाफ किया गया। तो अब डेफिनेटली इसका अगर फ़र्ज़ किया कि फाइव Pressure था तो इसका टेन हो जाएगा, Pressure डबल हो जाएगा, यानी volume को हाफ करने से Pressure डबल हो जाता है। ये हमेशा याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव का बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो बस इसमें इतनी सी बात थी जो आपको बता दी, क्योंकि सुबह आपका पेपर है, जल्दी जल्दी जो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं कहा डिस्कस कर लूँ। अब यही चीज़ जो मैंने बताई यहाँ लिखी हुई है, if volume of a gas is double half, यानी अगर volume को आप हाफ कर देते हो तो Pressure डबल हो जाएगा। और अगर volume को Pressure और volume को मल्टीप्लाई करें stay same, that is ten thousand kilo pascal in this case. कह रहे इसमें अगर हम देखें तो हमारे पास इतना हो जाएगा। अच्छा, नेक्स्ट जो है हमारे पास आ जाता है जी Pressure एंड डेप्थ की, यानी Pressure का डेप्थ के साथ क्या ताल्लुक है। तो देखिए Pressure का डेप्थ के साथ ये रिलेशन है कि जितने भी डेप्थ अगर जो लिक्विड होता है, pressure in liquid is not same all the depth, के तमाम डेप्थ पर एक ही जैसा Pressure नहीं होगा। जैसे कि नीचे उसने बड़ी अच्छी एग्जांपल दी हुई है, इसको हम डिस्कस करते हैं, ये पूरा टॉपिक ऊपर आपका क्लियर हो जाएगा। अब देखें ये पॉइंट ए हम कह देते हैं, ये बी कह देते हैं और ये सी कह देते हैं। तीन होल हैं और लिक्विड की ये सरफेस है। इसमें आप देख सकते हैं कि सी का Pressure सब सबसे ज़्यादा है, बी का कम है और ए का सबसे कम है, यानी सबसे कम ए का है, फिर बी का है, फिर सी का है। और उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न स्टूडेंट ये है, अगर आप देखें तो यहाँ से यहाँ से अगर मैं ऐसे यूँ देखूँ तो इतना लिक्विड है जिसका वेट इस पर पड़ रहा है, क्योंकि असल में जो लिक्विड होता है उसका वेट ही होता है जो Pressure का बायस बन रहा होता है। तो इस होल से ऊपर क्योंकि लिक्विड बस इतना सा लिक्विड है, इसलिए लिक्विड इतना जो लिक्विड है इसका वेट कम है, तो इसलिए Pressure कम है। अगर हम देखें तो या इसका जो है ये तकरीबन यहाँ तक इस ये सारा लिक्विड, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक हाइट है लिक्विड की, लिक्विड ज़्यादा हो गया तो वेट इस लिक्विड का ज़्यादा हो गया, वेट लिक्विड का ज़्यादा होने की वजह से इस बी वाले होल का Pressure आप देख सकते हैं ए की निस्बत ज़्यादा है। इसी तरह अगर हम सी देखें तो सी में क्या है, सबसे ज़्यादा हाइट है इसकी, सबसे ज़्यादा हाइट है, तो मतलब इसका वेट ज़्यादा है इन तीन इन दोनों पॉइंट से, तो वेट ज़्यादा है तो डेफिनेटली एक ज़्यादा फोर्स एक्ट कर रही है इस एरिया पर, क्योंकि एरिया तो सेम है ना इन सारे ए बी सी का देखा जाए तो इंटरनल जो है एरिया वो तो सेम है, इसलिए यहाँ पर आ, हमारे पास क्या है कि एरिया सेम होने की वजह से लेकिन वेट ज़्यादा है, इसलिए इसका Pressure आप देख सकते हैं कि ज़्यादा है। तो इसलिए जो डेप्थ होती है इस डिफरेंट डेप्थ पर डिफरेंट Pressure होता है, वो सेम नहीं रहता। और एक और चीज़ जो Pressure होता है, pressure in liquid acts in all direction, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो Pressure होता है लिक्विड का वो हर डायरेक्शन में क्या कर रहा होता है, एक्ट करता है। यानी ये इससे ये मुराद है कि अगर जैसे मैंने बी इधर बनाया, एक होल में यहाँ बना दूँ, एक में ये होल यहाँ बना दूँ, इसी तरह ये तीन हो गए और तीन उधर बना लूँ, तो टोटल सिक्स जो होल होंगे उनका जो आप Pressure देखोगे तो इन सारों का Pressure एक जैसा होगा, कोई डिफरेंट नहीं होगा। फिर हमारे पास आ जाता है Pressure का जो रिलेशन है Pressure का वो density के साथ, density और Pressure. देखो जो अगर density क्या होती है, density का होती है मैस ओवर volume, कि उसका मैस कितना है और volume यानी उसने जगह कितनी घेरी हुई है। तो बाज़ औक़ात volume सेम होता है लेकिन मैस का डिफरेंस होता है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि इसका ये देखें इधर तक लिक्विड लिक्विड है और इसका भी इधर है, दोनों बिल्कुल जो है इन इन दोनों का सेम है, यानी जो volume है दोनों में सेम है, लेकिन क्या है कि मैस इसमें टेन के जी है पर क्यू क्यूब मीटर क्यूब है और इसमें thirteen thousand six hundred पर के जी पर मीटर क्यूब है। तो अब क्योंकि इधर जो है वेट ज़्यादा है, वेट ज़्यादा होने की वजह से इसका क्या होगा, Pressure भी ज़्यादा होगा। तो density ये का ये मतलब है कि जो जिनका जहाँ वेट ज़्यादा होता है वो ज़्यादा डेंस होते हैं, यानी कि उनकी density ज़्यादा हो, होगी और वो वहाँ Pressure भी ज़्यादा होगा। और अगर अगर वेट कम है किसी लिक्विड का, volume बेशक सेम हो लेकिन वेट अगर कम है तो Pressure कम होगा, अगर वेट ज़्यादा है तो Pressure ज़्यादा होगा। बस density और Pressure का ये रिलेशन है। बस याद रखना कि अगर density जो ज़्यादा डेंस लिक्विड होते हैं, जैसा कि इस वाले केस में यहाँ पे थर्टीन हंड्रेड सिक्स इसका मैस है तो लाजमी बात है इसकी density ज़्यादा होगी। अगर इसकी density ज़्यादा है तो इसका वेट ज़्यादा है, वेट ज़्यादा होने की वजह से नीचे ज़्यादा फोर्स लग रही है, ज़्यादा फोर्स लग रही है तो Pressure ज़्यादा है। इसका वेट कम है तो लाजमी बात है डाउनवर्ड फोर्स कम लग रही है, फोर्स कम लग रही है तो Pressure कम होगा। तो इसलिए आपने ये जहन में रखना है कि अगर वेट ज़्यादा होगा जिस लिक्विड का, volume सेम होने पर वो ज़्यादा Pressure लगेगा। अच्छा, उसके बाद कंटेनर शेप एंड Pressure का क्या तल्लक है, तो देखिए कंटेनर जो शेप है ना वो Pressure पर कोई इफेक्ट नहीं करती। वो क्यों? क्योंकि the pressure in a liquid does not depend on shape of the container. जैसे आप ये देख सकते हैं कि इसका ये वाला जो पार्ट है, ये वाला इस इसमें और इसमें, क्योंकि असल में लिक्विड अपनी वो सतह मेंटेन रखता है, यानी कि अपनी सरफेस को मेंटेन रखता है, लेवल को मेंटेन रखता है, इसलिए Pressure का जो शेप पर कोई इफेक्ट नहीं होता। बस इस, इस पूरे पॉइंट में सिर्फ यही चीज़ बताई गई है कि भाई Pressure जो है वो किसी भी कंटेनर की शेप पर डिपेंड नहीं करेगा। बाकी ये वाला आपने पढ़ लेना है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका।
Did you know, इसको पढ़ लेना, मैं कहना तो कम टाइम में ज़्यादा बता दूँ। अब स्टूडेंट आ जाता है हमारे पास हाइड्रोलिक मशीन। अब देखो हाइड्रोलिक मशीन जो है ना, इसका तल्लक होता है आपका लिक्विड के साथ, ठीक है जी, यानी कि जो लिक्विड होता है ना वो, अब क्योंकि लिक्विड को आप क्या कर सकते हो, लिक्विड को आप कंप्रेस नहीं कर सकते। जब आप लिक्विड को कंप्रेस नहीं कर सकते तो आप फोर्स लगाते हो तो कहीं जब स्पेस अवेलेबल होती है तो वो क्या करता है कि वो आगे फोर्स को फॉरवर्ड करता है। तो ये जो हाइड्रोलिक Pressure होते हैं, इनमें ये जो हाइड्रोलिक मशीन्स वगैरह होती हैं, जैक्स वगैरह जितने भी होते हैं, इनके अंदर क्या होता है, एक लिक्विड होता है, ऑयल टाइप होता है, ठीक है। और उसमें क्या होता है कि जैसे मेरे पास सपोज एक ये पाइप है, अब देख सकते हैं ये मेरे पास एक बड़ा सा एक पाइप है, उसको, उसको ना मैंने इतना फिल किया हुआ है कि यहाँ तक क्या है कि उसके अंदर ना लिक्विड, ये जगह फ़र्ज़ किया एम्प्टी है और ये सारा लिक्विड है। ये एक पीछे यहाँ पर एक मैंने पैडल सा लगा देता हूँ, पिस्टन सा। जब इसको मैं पुश करता हूँ तो ये क्या करेगा, ये इस सारे लिक्विड को क्या करेगा, प्रेस करेगा, इसको दबाएगा। जब कंप्रेस करने की कोशिश करेगा, क्योंकि लिक्विड तो कंप्रेस नहीं होता, तो लाजिम बात है यहाँ एक जो प्लेट लगी है ये आगे जाके इसके साथ चिपक जाएगी, यानी ये आगे को मूव करेगी। जब आगे को मूव करेगी तो यहाँ पर यानी कि अगर एक ऐसा कोई सिलेंडर लगा हुआ है तो जब प्रेस करेंगे यहाँ से इसको तो ये मूव होके लाजमी बात है ये आगे को आ जाएगा। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये इसमें असल बीच में लिक्विड था, जब इधर से प्रेस किया गया तो ये देख सकते हैं ये बार सी ये आ गया। इसी तरह ये बार भी उसी तरह ये मूव करती है क्योंकि लिक्विड इसको फोर्स कर रहा होता है आगे मूव करने के लिए। तो हाइड्रोलिक प्रेस में सिर्फ सारा का दारोमदार जो होता है वो लिक्विड का होता है। जब आप फोर्स लगाते हैं तो लिक्विड क्योंकि कंप्रेस नहीं होता तो वो आगे फोर्स को आगे मज़ीद फॉरवर्ड कर देता है। अच्छा, ये बड़ी अच्छी एग्जांपल है, इसको आप देखिएगा। इन सारों में एक ही कंसेप्ट ही यूज़ हुआ है लिक्विड का। जैसे ब्रेक, ब्रेक सिस्टम है। अब ब्रेक में क्या होता है कि जब हम यहाँ पैडल को प्रेस करते हैं तो लिक्विड क्या होता है, आगे मूव करता है, कंप्रेस तो हो नहीं सकता, लेकिन बीच में जो स्पेस होती है एक डिस्क में, वो क्या करता है, डिस्क को आगे दबा देता है, यूँ प्रेस कर देता है। यानी कि डिस्क जो होते हैं वो एक, ये जो ब्रेक के ये पिस्टन होते हैं, इन पर जो फोर्स लगती है तो व्हील के साथ एक डिस्क सी लगी होती है जो उसके साथ ऊपर यहाँ सरफेस पे दब जाती है। जैसे ही आप हटाते हैं पाँव तो वो क्या होता है, लिक्विड बैकवर्ड आता है, तो वो जो डिस्क के ऊपर एक और डिस्क होती है जो इसके साथ दबती है, वो पीछे हट जाती है। लेकिन ये बड़े इंटरेस्टिंग सा फिनोमेना। अब ये देखिए दो पिस्टन लगे हुए हैं, एक स्मॉल एरिया एक बिगर एरिया। इसका जो एरिया वो 0.01 मीटर स्क्वायर है, इसका 0.1 है। 12 न्यूटन फोर्स लगाई जा रही है। तो अब देखिए फोर्स लगाई जा रही है 12 न्यूटन, यानी Pressure हम निकालें ना तो 12 न्यूटन, एरिया कितना है 0.01। इन दोनों को डिवाइड करें तो जो Pressure हमारे पास यहाँ से जनरेट होगा वो 12,000 पास्कल होगा। तो हमारे पास आउटपुट क्या होगी, अब आउटपुट हमारे पास ये होगी, आउटपुट फोर्स ये होगी pressure multiply by force, pressure multiply by क्या हो जाए area, sorry pressure multiply by area. कैसे, क्योंकि हमें फोर्स चेक करनी है ना, ये फोर्स तो लाजमी बात है ये जो एरिया है ये इधर देखो Pressure के साथ आके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये देखें Pressure multiply by area, क्योंकि ये डिवाइड हो रहा था इस पर, तो इस साइड पे आके देखो मल्टीप्लाई हो गया, और दूसरी तरफ देखो फोर्स रह जाएगा। तो अब देखो हमारे पास Pressure जो है वो ट्वेल्व थाउजेंड, ट्वेल्व हंड्रेड, न्यूटन है और एरिया जो है, इसका जो एरिया है, एरिया कितने है, पॉइंट वन है, तो पॉइंट वन से मल्टीप्लाई किया तो वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी न्यूटन, यानी कि इधर हमारे पास जो फोर्स है वो वन ट्वेंटी न्यूटन आ गई, जबकि इधर जो फोर्स थी जस्ट ट्वेल्व न्यूटन थी। तो अब आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा जो फोर्स जनरेट हुई एक, और उसकी रीज़न क्या, उसकी रीज़न ये है स्टूडेंट कि ये देखें यहाँ पर एरिया कम है, जब एरिया कम होगा तो इसमें क्या होगा कि जब कम फोर्स में ज़्यादा Pressure जनरेट होगा, तो इसलिए जब एरिया कम होगा तो शुरू में मैंने आपको बताया था कि एरिया कम होने पर जो Pressure होता है वो ज़्यादा होता है, तो इसलिए एरिया कम है Pressure ज़्यादा जनरेट होगा। जब ज़्यादा Pressure जनरेट होगा तो कम फोर्स की वजह से ज़्यादा Pressure जनरेट होगा, तो दूसरी तरफ जो आउटपुट आएगी वो डेफिनेटली ज़्यादा आएगी, यानी फोर्स ज़्यादा लगेगी। उसकी वजह ये होगी कि यहाँ पर Pressure ज़्यादा है, Pressure ज़्यादा है तो डेफिनेटली वो फोर्स भी आउटपुट है, यानी कि हमारे पास बड़ी आएगी। बिल्कुल ऐसी जैसे वो छोटा सा पाइप है, अक्सर आपने देखा होगा वो जो मज़दूर प्लस्तर कर रहे होते हैं या पानी लगा रहे होते हैं, वो पाइप के आगे यूँ हाथ रखते हैं तो एरिया कम होने की वजह से क्या होता है, वो ज़्यादा <coughs> पानी Pressure से बाहर निकलता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसका liver and moment arm. अब देखिए liver and moment, अब देखिए जैसे ये वाली है ना, इसको सिंपल सी बात है, आप हम इसे liver कहते हैं, एक लंबा सा जो बार होता है उसे हम क्या कहते हैं, एक liver का कहा जाता है। स्पैनर भी क्या है, एक liver की एक एग्जांपल है। अच्छा, इसमें दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक ये कि कितनी फोर्स लग रही है, यानी कि ये वाला हैंड है, अब इस पर जो फोर्स या नीचे की जाने फोर्स लग रही है वो कितनी है, और दूसरी बात है कि इस फोर्स का जहां इफेक्ट हो रहा है, यानी यहाँ फोर्स लग रही है और इस फोर्स का जो इफेक्ट है वो किस जगह यहाँ पर हो रहा है। तो जहां फोर्स लग रही है और जहां पे फोर्स का इफेक्ट है उनके दरमियान जो डिस्टेंस है वो कितना है। अगर आपका इस, और इसे क्या कहते हैं, moment arm, यानी ये जो है ना आर moment arm है, इसे क्या कहते हैं, moment arm, यानी यहाँ से ले, यानी जहाँ पे फोर्स लग रही है वहाँ से लेकर जहाँ पर फोर्स का इफेक्ट हो रहा है, या पॉइंट ऑफ रोटेशन भी इसे कहा जाता है, पॉइंट ऑफ रोटेशन, उन दोनों के दरमियान जो फासला है वो moment arm. अगर ये moment arm कम होगा तो फासला हमें क्या करना, यानी कि फोर्स ज़्यादा लगानी पड़ेगी, और अगर ये moment arm ज़्यादा हम कर दें तो फोर्स हमें क्या करनी पड़ती है, कम लगानी पड़ती है। यानी एक छोटा सा अगर एक नट है, अगर नट को हम खोल रहे हैं एक छोटे से स्पैनर से, तो हमें ज़्यादा फोर्स लगानी पड़ेगी, और अगर हमारे पास ये स्पैनर की लेंथ हम इंक्रीज़ कर दें, बढ़ा दें, तो हमारी फोर्स फिर हमें क्या लगानी पड़ेगी, कम लगानी पड़ेगी। अब देखें इनके जो जो बड़े बड़े ट्रक होते हैं उनमें आप देखें तो उनके पास इस टाइप का स्पैनर होता है और उन्होंने एक बड़ा सा पाइप रखा होता है। वो क्या करते हैं, वो पाइप इस स्पैनर में डाल देते हैं तो जो लेंथ होती है वो ज़्यादा हो जाती है तो और वो थोड़ी सी फोर्स से एक बहुत बड़ा नट खोल लेते हैं, यानी कि एक इनपुट कम होती है आउटपुट ज़्यादा होती है, क्योंकि जो moment arm होता है वो ज़्यादा हो जाता है। तो इसलिए यानी moment arm बढ़ाने से फोर्स कम हो जाएगी और moment arm कम करने से फोर्स ज़्यादा हो जाएगी। जैसे अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उसने क्या किया, ये इसे कहते हैं फलक्रम भी कहा जाता है और पाइवेट पॉइंट कहा जाता है, यानी कि ऐसा पॉइंट जहाँ पर ये जो बार है, ये जो आपका liver है ये मूव करेगा उसकी मूवमेंट। तो ये देखें यहाँ पर एफर्ट है, एफर्ट और ये लोड, यानी एफर्ट का मतलब होता है कि जो फोर्स आप अप्लाई कर रहे हैं और लोड का मतलब है यानी जो इस एफर्ट की वजह से जो लोड ऊपर उठ रहा है या ऑब्जेक्ट जो है वो उठ रहा है। अब देखें यहाँ पर अगर इसकी लेंथ जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ से यहाँ तक लेंथ ज़्यादा है और यहाँ से यहाँ तक कम है, तो इस ये बहुत यानी कम फोर्स में बहुत बड़ा पत्थर जो है उठा सकते हैं, यानी कि कम फोर्स में ज़्यादा लोड उठाया जा सकता है। और उसकी सबसे बड़ी रीज़न ये होती है कि moment arm जब बढ़ जाएगा, यानी यहाँ से यहाँ तक फासला जितना ज़्यादा होगा इतनी कम फोर्स लगेगी इसको उठाने में। तो इसमें क्या है कि जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं आपको जैसे मैंने बताया कि दो होती हैं कि कहाँ पर फोर्स लग रही है और जो पॉइंट ऑफ रोटेशन है वो कितना दूर है। उसने शायद आगे जिक्र किया, हाँ ये किया अभी। A turning effects of a force is called moment. अच्छा, इसमें एक और चीज़ है, ये लाइन जो है बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये the the lever acts as a force multiplier, ठीक है, जो liver होता है फोर्स मल्टीप्लायर के तौर पर यूज़ होता है। या ये वाली जो लाइन है ना आपसे ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है। उसके बाद देखें, a turning effects of a force is called moment. अब again turning effects of a force, अब देखो turning effects of force is called moment, यानी कि ये जो ये फोर्स है और इस फोर्स की वजह से ये ये जो पॉइंट पे यहाँ पे टर्न हो रही है, यानी कि यहाँ पर फोर्स का असर हो रहा है और ये नट ओपन हो रहा है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो डिस्टेंस है that is the moment arm. और इसमें कह रहे हैं कि दो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, size of moment depends upon the two things. Number एक, साइज ऑफ द फोर्स, यानी कि साइज ऑफ द फोर्स की कितनी फोर्स लग रही है, distance of the force from the pivot, यानी पाइवेट का मतलब है कि ये जो पॉइंट है, जैसे ये वाला एक पाइवेट पॉइंट है, फोर्स कितनी लग रही है और उसका इस पॉइंट से इस पॉइंट तक फासला किधर है, यहाँ से यहाँ तक फासला कितना है, फासला ज़्यादा फोर्स, यानी यहाँ से यहाँ तक फासला कितना है, फासला ज़्यादा इधर ये पाइवेट पॉइंट है ना, इधर से इधर तक फासला ज़्यादा है तो फोर्स कम, फासला कम तो फोर्स ज़्यादा लगानी पड़ेगी। तो moment arm, ये कोई आपसे पूछी जा सकती है, moment is equal to force multiply by distance from the turning point pivot, मतलब moment arm ये होगा कि यहाँ से यहाँ से यहाँ तक कितना फासला है और फोर्स कितनी लग रही है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास moment आ जाएगा।
अच्छा, इसमें हमारे पास देखें इस तरह का आपसे क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है, पेपर में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि ये पाइवेट पॉइंट है, इसमें एक बच्चा यहाँ बैठा है और दूसरा यहाँ बैठा है। अब देखें अगर टॉम को देखेंगे, टॉम का वेट है 600 न्यूटन, और जबकि इधर जो है जोन है, इसका जोन इसका कितना है जी, 400 न्यूटन है। अब ये देखो इसका यहाँ से डिस्टेंस कितना है, 3 मीटर है। यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक 3 मीटर, यानी इस पॉइंट से 3 मीटर दूर ये जो है बैठी है बच्ची। और ये जो बच्चा है इसको देखें तो ये कितने 2 मीटर पे बैठा है, और ये दोनों क्या है, बैलेंस है, दोनों का moment arm डिफरेंट है फास्ट। और उसकी रीज़न ये है कि आप देखें कैसे इनका आपस में इक्वल होगा, क्लॉकवाइज मूवमेंट और एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट। यानी यहाँ से जो है इसका वेट जो है ये इसे क्लॉकवाइज घुमाने की कोशिश करेगा, जबकि इसका वेट जो है वो एंटी क्लॉकवाइज घुमाने कोशिश करेगा। असल में ये इसको टार्क कहा जाता है, यानी कि जो clockwise movement into anti clockwise movement दोनों सेम हो तो फिर वो बॉडी बैलेंस में होती है। तो डेफिनेटली क्या होता है कि इसकी जो टोटल आउटपुट निकलेगी वो होगी moment arm multiply by force. यानी असल में ये टार्क होता है, इसका ऐसा सिंबल होता है और इसको क्या किया जाता है, आर एफ कहा जाता है। तो अब आप देख सकते हैं आर आपके पास कितना है, 2 है, एफ आपके पास क्या है, 600 है, तो ये कितना हो गया, 1200 न्यूटन। अब इसमें देखो 3 4 ज़ा 12, तो दोनों 12 12 इक्वल हैं, इसलिए ये बैलेंस में, जबकि ये देखो बैलेंस में नहीं है। आप देख सकते हैं कि ये आपस में बैलेंस नहीं है। क्यों? अब देखें इसमें अगर इन दोनों का यहाँ से यहाँ moment arm निकालें तो 4 1 ज़ार 400 हो जाएगा इस तरफ, और इस तरफ देखें तो 2 3 ज़ार 600 हो जाएगा। तो देखो 400, 600 is not equal to 400, तो ये बैलेंस इस वजह से नहीं है क्योंकि इनका जो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज moment है वो दोनों डिफरेंट है। अच्छा, इनको अगर बैलेंस अगर इस तरह का दे दे और वो कहे कि इसको आप बैलेंस करके दिखाएं तो कैसे करेंगे? सिंपल सी बात है, ये जो बच्ची बैठी है इसको आप मूव कराकर यहाँ पर अगर हम ले आते हैं कितने डिस्टेंस पर, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो डिस्टेंस हम कम करके कितना कर दें, 2 मीटर कर दें। अगर हम 2 मीटर करते हैं तो फिर क्या होगा, टू टू ज़र फोर हंड्रेड आ जाएगा और फोर वन ज़र फोर हो जाएगा, तो ये बैलेंस हो जाएगा। तो ये उसी वक्त यानी कि मूव बैलेंस में जा सकती है जब इसकी पोजीशन 3 मीटर से 2 मीटर तक आप ले आए। तो इस तरह क्योंकि बहुत कम टाइम में मैंने कोशिश किया ज़्यादा चीज़ एक्सप्लेन कर दूँ, क्योंकि टाइम बहुत कम था। <coughs>